तो चलिए चलते अपने रिपोर्टर के पास तो अंकित जी बताइए हमारे दर्सकों को आज के मौसम के बारे प्याना का तापमान कैसा रहेगा कल दिन के समय जिन जिलों में सबसे ज्यादा तापमान होगा वो जिले हैं सिर्षा हतेहाबाग हिसाग भीवानी जज्जर महेंद्रगर मेवाग रेवाडी चर्खी दादरी और हरीदाबाग यहाँ पर रात का धिक्तम तापमान 30, 30, डिगरी तक रहेगा हवा की गत्ती बात करें तो कल हर्याना के लगभग सभी जिलों में हवा की गत्ती सामाने रहेगी तो आईए सबसे पहले वो जिले देखते हैं जहाँ पर वहुती हल्की छिट्टुट वर्सा या फिर सर्फ ब पंचकुला, मेवात और यमुना नगर अब आईए देखते हैं पर्सों यानि 19 जुलाई की मौसम की जहाँ पर्सों दिन के समय जिन जिलों में सबसे ज्यादा तापमान होगा वो जिले हैं सिर्फा, भिवानी, हतेहाबाद, हिसाग, जीन, पंचकुला, चर्थी दादरी, गुरगराम, जजज़र और कैथल यहाँ पर दिन का अधिक्तम तापमान 38, 38, डिगरी तक रहेगा इसी तरह पर्सों रात की बात करें तो जिन जिलों में सबसे ज्यादा तापमान होगा वो जिले हैं महेंद्रगर, रेवाडी, रोहतक, सिर्षा, चर्थी दादरी, भिवा जज़र और जीन यहाँ पर रात का अधिक्तम तापमान 28, 28, डिगरी तक रहेगा हवा की गत्ती बात करें तो पर्सों हर्याना के लगभग सभी जिलों में हवा की गत्ती सामाने रहेगी तो आईए सबसे पहले वो जिले देखते हैं जहाँ पर बहुती हल्की छिर्फुट या फिर सिर्फ बादलों की आवाजाही लगी रह सकती है ये जिले हैं भीवानी, कैथल, जज़र, जीन, महेंद्रगर, पलवल, रोहतक, रेवाडी, पंच्कुला, मेवाक, पानीपक और सिर्सा अब आईए वो जिले देखते हैं जहाँ पर हल्की या फिर हल्की से ज्याद वर्सा हो सकती है ये जिले हैं गुर्गराम, अंबाला, करनाल, हतेहाबाद, यमुना नगर और हिसार अब आईए वो जिले देखते हैं जहाँ पर बारिस के साथ ही विजली गिरने की भी संभावना है ये जिला है यमुना नगर तो ये था हमारे दोरा बताए गया हर्याना अगर आपको हमारी खबर पसंद आई हो तो हमारी खबरों पर एक प्यारा सा लाइक जरूर दे जहां दोस्तों और साथी खबरों को ज़्यादा शेयर करें और कमेंट बोक्स में इन खबर पर आपकी क्या है राय को हमें जरूर बताए आज की खबरों में सरब इतना ही मिलत